जै जिनेंद्र बच्चों, आज हम आपको एक स्पेशल फ्रॉक की स्टोरी सुनाएंगे और बताएंगे कि वो कैसे स्पेशल बना राजक्रही नाम की एक सिटी थी, वहां के किंग का नाम था राजा श्रेनिक वहां पर भगवान महावीर का बहुत ही बड़ा समोशरन आया था समोशरन तो आपको मालूम है ना, जहां पर अरिहन भगवान हमें उपदेश देते हैं तो उस सिटी के किंग राजा श्रेनिक was extremely happy to hear that and he was very eager to go to समोशरन तो एक दिन राजा श्रेनिक अपने सिटी के लोगों के साथ पूजा की सामगरी मतलब पूजा के द्रव्य लेकर भगवान के दर्शन के लिए जाने लगे किंग श्रेनिक तो elephant पर बैठे हुए थे और उनके साथ सब लोग गाते, बजाते, जूमते, नाचते हुए और जैजेकार करते हुए जा रही थे जो भी उनको देखता वो उनी के साथ हो लेता अच्छा, can you imagine कि उस दिन उन लोगों के साथ भगवान के दर्शन के लिए एक और छोटा सा क्रीचर भी था हाँ, एक छोटा सा फ्रॉग भी भगवान के दर्शन के लिए पॉंड से उचलता हुआ निकल पड़ा फ्रॉग के हैंड नहीं होते है ना तो उसने क्या किया मालूम है उस फ्रॉग ने लोटस फ्लावर मतलब कमल के फूल की कुछ पंखुडियों को पेटल्स को अपने मू में ही दबा कर रख लिया और वो फ्रॉग भगवान की भक्ती में इतना मग्न था कि उसने ये भी नहीं सोचा कि मैं तो छोटा सा फ्रॉग हूँ मैं कब पहुँचूँगा समोशरन कैसे पहुँचूँगा और उसे तो ये भी ध्यान नहीं रहा कि राजा श्रेनिक की सवारी भी आ रही है और इतने सारी लोग भी आ रहे है वो फ्रॉग धीरे धीरे हप करते करते राजा श्रेनिक के हाथी के पास तक पहुँच गया बच्चो बताओ, if such a small animal gets crushed by such a big elephant, तो उसका क्या होगा? Obviously, वो अपनी लाइफ सेव नहीं कर पाएगा. Hmm, उस फ्रॉग के साथ भी ऐसा ही हुआ, that frog died. तो क्या उस फ्रॉग का भगवान महावीर के समोशरण में जाने का ड्रीम पूरा हुआ? बताओ, बताओ, you know what happened? जैसे ही राजा श्रीनिक और उनके लोग भगवान के दर्शन के लिए समोशरण में पहुँचे, तो वहाँ उन्होंने देखा कि बहुत सारे देव पहले से ही भगवान के दर्शन के लिए आये हुए हैं. उन्ही देवों में से कुछ एक देव थे जो अलग दिख रहे थे, जो बहुत भक्ती भाव से भगवान के दर्शन कर रहे थे, और उनके क्राउन पर फ्रॉग का मार्क भी था. राजा शेनिक सोचने लगे कि ऐसा देव तो हमने पहले कभी नहीं देखा, जिनके की क्राउन पर फ्रॉग का मार्क हो, और उन्होंने पूछा कि ये देव कौन है? तब उनको भगवान महावीर के गंधर मुनी श्री से आंसर मिला, कि ये तो वो ही फ्रॉग का जीव है, जो थोड़ी देर आपके ही ऐलेफेंट के पैर के नीचे आकर मर गया था. वो फ्रॉग जिनेंद्र भगवान के दर्शन करने, उनकी पूजा भक्ती करने के भावों से पॉंड से बहार निकला था है ना? और उसी भगवान के दर्शन के बारे में सुचती सुचती ही उसकी मृत्य हुई थी. इसलिए उस फ्रॉग को नेक्स्ट गती कौन सी मिली? देव गती. और देखो, वो राजा श्रेरिक से भी पहले समोशरन पहुँच गया. तो देखा बच्चों, भगवान की भक्ती और अच्छे भावों से एक छोटा सफ्रॉग भी देव बन गया. हमें भी बड़े ही अच्छे भाव से रोज मंदिर जी में भगवान के दर्शन, अभिशेक और पूजन के लिए जाना चाहिए. हम सब जाएंगे ना? जै जिनेंद्र!